Hello everyone, welcome to my channel Hub Study Point. आप हमारे चैनल को Hub Study Point को शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और साथ में लाइक भी कीजिएगा। ये आप देख रहे हैं सामान्य हिंदी का Practice set number 5 है UPPSC RO/ARO के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना पहला क्वेश्चन। और पहले क्वेश्चन में पर्यायवाची शब्द हैं, तो पर्या इसमें इनमें से इनमें एक लहर का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो इसमें पूछा है कि इसमें लहर का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है। वीची, दुकूल, तरंग या हिलोर। आप सब लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपने 60 में से कितने क्वेश्चंस यहाँ पे अटेम्प्ट किए हैं और कितने आपके मार्क्स आए हैं। तो चलिए, इनमें से एक लहर का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है। तो लहर का पर्यायवाची शब्द दुकूल नहीं है। तो लहर के पर्यायवाची शब्द कौन-कौन से होते हैं? वीची, तरंग, हिलोर, ये सब हमारे लहर के पर्यायवाची शब्द पर्यायवाची हैं। और दुकूल किसका पर्यायवाची होता है? तो दुकूल होता है हमारे, दुकूल ये होता है हमारे वस्त्र का पर्यायवाची। दुकूल किसका होता है? वस्त्र का पर्यायवाची शब्द होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 2। इनमें से एक शब्द देवता का पर्याय है। अलकेश, विबुध, अनेक, ज्योतिष्क। तो इनमें से कौन सा एक शब्द देवता का पर्यायवाची है? तो ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे विबुध हमारा देवता का पर्याय है। यहाँ पे बी हमारा करेक्ट है। देवता के और पर्यायवाची कौन-कौन से होते हैं? सुर, देव, अमर, ये सब हमारे देवता के पर्यायवाची शब्द हैं। आदित्य, तो ये सभी हमारे देवता के पर्यायवाची शब्द हैं। क्वेश्चन नंबर 3, बगीचा का पर्यायवाची शब्द है निर्जन, व्यजन, आराम या कल्पशाल। तो बगीचा का हमारा यहाँ पे कौन सा पर्यायवाची शब्द होगा? तो बगीचा का पर्यायवाची शब्द आराम है। ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे करेक्ट है। निर्जन, व्यजन या कल्पशाल, ये बगीचे से यहाँ पे इसका इन तीनों का कोई भी आशय नहीं है। क्वेश्चन नंबर 4 पे चलते, इनमें से तुरंग शब्द का पर्याय है बाजी, अम्बुदकर, विजन या किंकर। इनमें से तुरंग का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो तुरंग का पर्यायवाची शब्द यहाँ पे बाजी होगा। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे करेक्ट है। और इसके और भी पर्यायवाची क्या होते हैं? घोटक, घोटक, घोड़ा। तुरंग हमारा किसका है? घोड़ा का है। वह, अरवा, ये सब हमारे तुरंग के पर्यायवाची शब्द हैं। बिडौजा पर्यायवाची है। बिडौजा का पर्यायवाची कौन सा होगा? तो बिडौजा का पर्यायवाची होगा, एक मिनट, तो यहाँ पे बिडौजा का पर्यायवाची शब्द है नक्षत्र का, अप्सरा का, इंद्र का या पत्थर का। तो बिडौजा का पर्यायवाची, बिडौजा शब्द किसका पर्यायवाची? तो बिडौजा का पर्यायवाची इंद्र होगा। बिडौजा इंद्र का हमारा पर्यायवाची, ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पे सही है। इंद्र के और भी पर्यायवाची कौन कौन से होते हैं? पुरंदर, शक्र, सचीपति, देवराय, ये सब हमारे किसके पर्यायवाची? ये सब हमारे इंद्र के हैं। मधवा, वज्रधर, ये सब हमारे इंद्र के पर्यायवाची शब्द हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलते हैं। मार शब्द पर्यायवाची है जादू का, स्वर्ण का, अधम का, अनंग का। तो मार शब्द अनंग का पर्यायवाची है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट है। अनंग का, अनंग का अर्थ कामदेव से है। इसके भी और भी पर्यायवाची हैं जैसे रतिपति, मदन, मनसिज, कुसुमकेश, मकरध्वज, ये सब हमारे मार के पर्यायवाची शब्द हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। इनमें से एक रसा का पर्यायवाची शब्द है रत्नगर्भा, अचला, धरित्री या तमिस्त्रा। तो रसा का पर्यायवाची शब्द हमारा होगा तमिस्त्रा। ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे करेक्ट है। और ये सब रत्नगर्भा, अचला और धरित्री, ये सब किसके पर्यायवाची हैं? ये सब हैं हमारे पृथ्वी के। ये सब हमारे किसके हैं? तो ये सब हमारे हैं पृथ्वी के पर्यायवाची, ये तीनों। क्वेश्चन नंबर एट पे चलते हैं। मृगेंद्र का पर्यायवाची शब्द है कुरंग, केसरी, भुजंग या तुरंग। मृगेंद्र का पर्यायवाची शब्द हमारा केसरी होगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे करेक्ट होगा। इसके और पर्यायवाची व्याघ्र, मृगराज, पुंडरीक, व्याघ्र आदि हैं, जबकि भुजंग सर्प, भुजंग जो है ये किसका है? भुजंग हमारा सर्प का पर्यायवाची है। भुजंग सर्प का पर्यायवाची। तुरंग हमारा अभी देखा था ऊपर हमने, तुरंग हमारा किसका है? घोड़े का पर्यायवाची है।
क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं। षष्ठ पद का पर्यायवाची शब्द तितली, मकड़ी, भ्रमर या केकड़ा। तो षष्ठ पद का पर्यायवाची शब्द हमारा भ्रमर होगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे करेक्ट है। इसके अन्य पर्यायवाची क्या होंगे? भंवरा के अन्य पर्यायवाची होंगे अली। ये अली, मधुप, ये सब हमारे किसके हैं? भंवरा के पर्यायवाची शब्द हैं। क्वेश्चन नंबर टेन पे चलते हैं। इनमें से एक शब्द मछली का पर्यायवाची नहीं है। मत्स्य, मीन, सफरी या जलोदरी। तो मछली का पर्यायवाची शब्द यहाँ पे जलोदरी नहीं है। ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे गलत है, जो कि वही पूछा है। तो यहाँ पे कौन सा मछली का पर्यायवाची नहीं है? जलोदरी हमारा मछली का पर्यायवाची नहीं है। बाकी ये तीनों हमारे मछली के मत्स्य, सफरी और मीन हमारे मछली के पर्यायवाची शब्द हैं। ईप्सित शब्द का विलोम है अनिप्सित, अविप्सित, अधिप्सित या कुत्सित। तो ईप्सित का विलोम हमारा अनिप्सित होगा। ऑप्शन ए हम यहाँ पे करेक्ट है। बाकी ये तीनों यहाँ पे ईप्सित के विलोम शब्द नहीं है। स्वजाति का विलोम होगा अजाति, कुजाति, सृजाति या विजाति। तो स्वजाति का विलोम विजाति होता है। ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे सही है। स्वजाति का विलोम हमारा क्या होगा? विजाति होगा। क्वेश्चन नंबर तेरह, उन्मूलन का विलोम है अमूलन, निमीलन, समूलन, रोपण। तो उन्मूलन का हमारा होगा रोपण, ये तो सभी लोग ज़्यादातर जानते होंगे। उन्मूलन का क्या होगा? रोपण। क्वेश्चन नंबर फोर्टी पे आते हैं। अमित शब्द का विलोम है। अमित शब्द का विलोम क्या होगा? कुमित, सुमित, परमित या दुर्मित। तो अमित का विलोम हमारा होता है परमित। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पे करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पे चलते हैं। श्री गणेश शब्द का विलोम है, तो श्री गणेश का क्या होगा? इति श्री। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, धनी का विलोम है अधनी, धनहीन, अधीन या निर्धन। तो धनी का विलोम हमारा कौन सा शब्द होगा? तो धनी का विलोम हमारा होगा निर्धन। क्वेश्चन ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे करेक्ट है। उन्मीलन का विलोम शब्द है। उन्मीलन का अवमीलन, अनुमीलन, सुमेलन या निमीलन। तो उन्मीलन का होगा हमारा निमीलन। ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे सही है। ये क्वेश्चन भी काफ़ी बार पूछा जा चुका है, तो आप लोग इसका ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन, अधिकृत शब्द का विलोम है अनाधिकृत, अनधिकृत, अनाधिकारिक या प्राधिकृत। तो अधिकृत शब्द का विलोम होगा हमारा अनाधिकृत। अनाधिकृत।
ये हमारा सही ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पे अनुलोम शब्द का विलोम है सुलोम, प्रतिलोम, अनुलोम या अवलोम। तो अनुलोम शब्द का विलोम होता है प्रतिलोम, ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे करेक्ट है। परिश्रम का विलोम है आश्रय, विश्रम, विश्राम या विश्रांत। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का होगा हमारा परिश्रम का विलोम हमारा विश्राम, यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे चलते हैं। निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य, अब यहाँ पे हमें शुद्ध वाक्य को देखना है। यह रुमाल अच्छी है, उसका दही खट्टी है, उसकी दही खट्टी है, कई हाथियाँ जा रही हैं, उसका मकान बहुत अच्छा है। तो यहाँ पे होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, उसका मकान बहुत अच्छा है, यही हमारा यहाँ पे शुद्ध वाक्य है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पे चलते हैं। इनमें से शुद्ध वाक्य देखना है हमें। डॉक्टर गुप्ता हमारे प्रभारी हैं, आज मैं इकतीस वर्ष का हो गया हूँ। इस वर्ष पहाड़ों पर जमकर तुषारपात हुआ है, हमें कभी हतोत्साहित नहीं होना चाहिए। तो यहाँ यहाँ पे हमारा होगा ऑप्शन नंबर ट्वेंटी टू का ऑप्शन नंबर डी, हमें कभी भी हतोत्साहित नहीं होना चाहिए, यही हमारा वाक्य सही है। बाकी इकतीस इस तरह से नहीं लिखा जाता है और प्रभारी भी हमारा ये इस तरह से नहीं लिखा जाएगा। ट्वेंटी थ्री पे चलते हैं। निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी का शब्द ऑप्शन नंबर ए वाग्मय, वाग्मय, वाग्मय या वाग्मय। अब यहाँ पे देखना है कि कौन सा वाग्मय हमारा सही लिखा हुआ है। तो ऑप्शन नंबर सी का हमारा वाग्मय एकदम करेक्ट लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पे चलते हैं। इनमें से कौन सा वाक्य शुद्ध है? फिर वही पूछा है कौन सा वाक्य शुद्ध है, हमें वही देखना है। तो ट्वेंटी फोर का मेरा गुप्त रहस्य कोई नहीं जानता, श्याम सज्जन आदमी है, उत्तर का अधिकांश भाग पहाड़ी है, इनमें से एक भी शुद्ध वाक्य नहीं है। तो यहाँ पे होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट। इनमें से तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए में देखते हैं क्या गलती है। तो गुप्त रहस्य शब्द का प्रयोग एक ही भाव स्पष्ट करता है। गुप्त और रहस्य यहाँ पे दोनों भी एक ही शब्द है ना, तो यहाँ पे ये दोनों गलत हो जाएंगे। और विकल्प सी में है अधिकांश भाग में अधिक अधिक अधिकांश पुनः आगे प्रयुक्त भाग में अंश की पुनरावृत्ति है, यह भाग भी हमारा क्या है, दोषपूर्ण है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे करेक्ट है। ट्वेंटी फाइव पे चलते, इनमें से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध है अंतर्धान, षष्ठम, सहस्त्र, अनुषांगिक। तो यहाँ पे होगा हमारा ट्वेंटी फाइव का अंतर्ध्यान, यह हमारा वर्तनी की दृष्टि से एकदम शुद्ध है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स पे चलते हैं। ट्वेंटी सिक्स हमारा ये रहा। निम्नलिखित शब्दों में किस एक की वर्तनी अशुद्ध है? आप पूछा है कौन सी वर्तनी अशुद्ध है? कौशल्या, मैथिली शरणगुप्त, मेघनाद या राहुल संक्रांत संकृतान। तो यहाँ पे हमारा ट्वेंटी सिक्स का होगा ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पे अशुद्ध वर्तनी पूछा है तो कौशल्या हमारा इस तरह से नहीं लिखा जाता है, तो यही हमारा अशुद्ध वाक्य है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पे चलते, इनमें से एक ही वर्तनी अशुद्ध है, अधीन, भागीरथी, जागृत, अनुग्रहित। तो यहाँ पे ऑप्शन, यहाँ फिर वही पूछा ऑप्शन नंबर अशुद्ध पूछा तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हमारा जागृत की वर्तनी यहाँ पे अशुद्ध है। जागृत को शुद्ध रूप में हम किस तरह से लिखेंगे? इस तरह से लिखेंगे, जागृत। यहाँ पे हमारा जागृत इस तरह से लिखा होगा। और ये जबकि नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इनमें से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है ज्योत्सना, ज्योत्सना, ज्योत्सना या जयोत्सना। ट्वेंटी एट का होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, ये हमारा शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है ज्योत्सना। ट्वेंटी नाइन पे चलते हैं। इनमें से शुद्ध वर्तनी का शब्द है हिरण्यकशिपु, हिरण्यकश्यप, हिरण्यकश्यप, हिरण्यकश्यप। तो आप देखते हैं कि ये क्वेश्चन हमसे काफ़ी बार पूछा जा चुका है, इसलिए आप इसकी वर्तनी जरूर देखें कि हिरण्यकश्यप को शुद्ध रूप में किस तरह से लिखा जाएगा। तो यहाँ पे हमारा विकल्प ए, ऑप्शन ए हमारा यहाँ पे सही है, ये हमारी इसकी शुद्ध वर्तनी का रूप है। थर्टी पे चलते हैं। इनमें से अशुद्ध वर्तनी का शब्द है, तो यहाँ पे पूछा है अशुद्ध, महत्व, वाल्मीकि, पैतृक, संन्यासी। तो थर्टी का होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, हमारा यहाँ पे ये संन्यासी हमारा यहाँ पे गलत लिखा हुआ है, जबकि संन्यासी हमारा किस तरह से लिखा जाएगा, तो संन्यासी हमारा इस तरह से लिखा जाएगा, यहाँ पे ये बिंदी लग जाएगी, संन्यासी। थर्टी वन पे चलते, हाथी की पीठ पर रखे जाने वाले आसन का शुद्ध शुद्ध शब्द है, तो हाथी की पीठ पर रखे जाने वाले आसन के लिए एक शुद्ध शब्द कौन सा है? जीन, हौदा, काठी या बख्तर। तो थर्टी वन में हाथी की पीठ पर रखे जाने वाले आसन को हम क्या कहते हैं? हौदा कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट है। जबकि काठी का उपयोग ऊँट के लिए होता है। काठी का उपयोग किसके लिए होता है? यहाँ पे ऊँट के लिए होता है।
काठी का उपयोग ऊँट के लिए होता है। गाड़ियों पर सुरक्षा के लिए बख्तर का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे गाड़ियों की सुरक्षा के लिए बख्तर का प्रयोग किया जाता है। थर्टी टू पे चलते हैं। जिस प्रमाण द्वारा सिद्ध न, जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध ना किया जा सके उसके लिए एक शब्द होगा अनुप्रमेय, अप्रमाणिक, अप्रमेय या अप्रमाणित। तो जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध ना किया जा सके उसके लिए एक शब्द होगा अप्रमेय। ऑप्शन सी हमारा यहाँ पे करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री पे चलते हैं। उपनिवेश से संबंध हो जिसका उसके लिए एक शब्द है उपनिवेशिक, औपनिवेशिक, औपन्यासिक या उपनिवेशवाद। तो उपनिवेश से संबंध हो जिसके लिए उसका एक शब्द होगा औपनिवेशिक, औपनिवेशिक। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर है। थर्टी फोर पे चलते इनमें से एक के लिए प्रयोज्य है अशूर शंपा, अशूर संपा। इसमें से कौन सा एक शब्द है जिसके लिए हम अशूर शंपा का प्रयोग करेंगे? वह स्थान जहाँ सूर्य दिखाई ना दे, वह स्थान जहाँ सूर्य का प्रखर बड़ा प्रकाश बड़ा कष्टकारी होता है, वे प्राणी जो सूर्य का दर्शन न कर पाए, रनिवास में कड़े पर्दे में रहने वाली स्त्री। तो किसके लिए हम अशूर संपा का प्रयोग करेंगे? तो थर्टी में होगा वह इस थर्टी फोर, वो थर्टी फोर में होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, रनिवास में कड़े पर्दे में रहने वाली स्त्री के लिए हम क्या कहेंगे? असुर शंपा। थर्टी फोर का ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट है। थर्टी फाइव का उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति के लिए एक शब्द है। तो उत्तराधिकार में प्राप्त संपत्ति के लिए एक शब्द क्या होता है? रिक्त। ये तो सभी लोग जानते ही होंगे। थर्टी सिक्स में गिरा हुआ के लिए एक शब्द है पतित, धराशायी, लुंठित या पातकी। तो गिरा हुआ के लिए एक शब्द होता है पति, पतित। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे सही है। थर्टी सेवन पे चलते हैं। निम्नलिखित वाक्य खंडों में से एक के लिए प्रयुक्त होने वाला शब्द है स्वयंसेवक। तो स्वयंसेवक किसके लिए प्रयोग होगा? सबकी सेवा करने वाला, स्वयं की सेवा करने वाला, अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वाला, बिना वेतन के काम करने वाला सेवक। तो स्वयं सेवक हमारा प्रयोग होगा अपनी इच्छा से दूसरों की सेवा करने वाला। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट होगा। जबकि बिना वेतन के काम करने वाले के लिए हम क्या कहेंगे? बिना वेतन के काम करने वाले के लिए एक शब्द हमारा होता है अवैतनिक। अवै अवैतनिक। थर्टी एट पे चलते गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने के लिए एक शब्द है गुरुकुलवासी, छात्रवासी, अंतेवासी या आश्रमवासी। थर्टी एट का होगा गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाले को हम कहेंगे अंतेवासी। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पे सही है। अपना उद्देश्य पूर्ण होने पर संतुष्ट ऐसे व्यक्ति के लिए एक शब्द है चिर चिरस्पन्न, कृतज्ञ, आभारी या कृतार्थ। तो अपना उद्देश्य पूर्ण होने के लिए संतुष्ट व्यक्ति को हम क्या कहा जाता है? तो कृतार्थ कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी पे चलते हैं। ये रहा हमारा नियम विरुद्ध असामाजिक कार्य करने वाले के लिए सूची के लिए एक शब्द है, अपराध सूची, काल सूची, काली सूची, अवैध सूची या श्वेत सूची। तो फोर्टी का होगा नियम विरुद्ध असामाजिक कार्य करने वाले एक सूची के लिए कहेंगे हम काल सूची। ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे करेक्ट है। फोर्टी वन पे चलते हैं। देवर का तत्सम रूप है दिवर, द्वितीयवर, दूभर या दुर्भर। तो देवर का हमारा यहाँ पे तत्सम रूप पूछा है, तो देवर का हमारा तत्सम रूप होगा दिवर। ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे करेक्ट है। फोर्टी टू पे इनमें से कौन सा शब्द हमारा तत्सम नहीं है? ये पूछा कि कौन सा शब्द हमारा तत्सम नहीं है, मतलब वो शब्द हमारा क्या होगा? तद्भव होगा। अग्नि, घोटक, घट या मोती। तो कौन सा हमारा तत्सम नहीं है? तो मोती शब्द हमारा यहाँ पे तत्सम नहीं है। मोती का तत्सम रूप क्या होगा? माणिक्य। माणिक्य ये हमारा मोती का तत्सम होगा। अन्य शब्द अग्नि, घोटक, घट, ये हमारे तीनों क्या है? तत्सम है। इनका तद्भव क्या होगा? अग्नि का होगा आग। अग्नि का क्या होगा? अग्नि का आग। घोटक का हमारा होगा घोड़ा और घट का होगा हमारा घड़ा। ये सब इसके तद्भव हैं। फोर्टी थ्री पे चलते हैं। पलंग शब्द का तत्सम रूप है पलंगा, पलवग, प्लवग, पर्यक या पेटल। तो फोर्टी थ्री का होगा पलंग शब्द का तत्सम रूप हमारा पर्यक है। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पे करेक्ट है। इनमें से एक शब्द हमारा अब क्या पूछा है? तद्भव पूछा है। कौन सा शब्द हमारा तद्भव है? दिन, स्कंद, अंधकार या टंकशाला। तो फोर्टी फोर का होगा इनमें से हमारा कौन सा शब्द तद्भव है? तो फोर्टी फोर का होगा हमारा दिन। दिन शब्द हमारा यहाँ पे तद्भव है। इसका तत्सम रूप क्या होगा? दिवस होगा। दिन का तत्सम रूप क्या होगा? दिवस। जबकि स्कंद का तद्भव क्या होगा? स्कंद का होगा तद्भव कंधा। स्कंद का कंधा। अंधकार का क्या होगा? अंधेरा। अंधेरा। फोर्टी फाइव पे चलते हैं। अखरोट शब्द का तत्सम रूप है अक्षवाट, अक्षोट, अक्ष, अक्षरोट या अक्ष, अखरोट। तो अखरोट शब्द का हमारा तद्भव होगा अक्षोट, वो तत्सम होगा हमारा अक्षोट। फोर्टी सिक्स पे चलते हैं। आकार शब्द का तद्भव रूप है आकाम, आकारात, आकाज, इनमें से कोई नहीं। तो आकार शब्द का हमारा तद्भव रूप होगा आकाज।
ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट है। फोर्टी सेवन पे टकसाल का तत्सम रूप है टंकशाला, टकसाल, टकशाल या टकशाला। तो टकसाल का हमारा तत्सम रूप होगा फोर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर ए, टंकशाला हमारा टकसाल का तत्सम रूप होगा। फोर्टी एट पे इनमें से तत्सम शब्द है भय, सच, बारह, पद। तो इनमें से हमारा तत्सम कौन सा होगा? तो फोर्टी एट का होगा हमारा पद। ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे करेक्ट है। पद एक तत्सम शब्द है। फोर्टी नाइन का गोबर का तत्सम रूप है गुरबर, गहवर, गोमय या गो गोबर। तो गोबर का हमारा तत्सम रूप होगा ऑप्शन नंबर बी गोमय या गोविष्ट, गोमय। ये सब हमारे क्या है? गोबर के तत्सम, गोविष्ट, ये सब हमारे गोबर के तत्सम रूप हैं। गोविष्ट या हमारा होगा गोविट। फिफ्टी पे चलते हैं। माँ का तत्सम रूप है मात्र, मातृका, माताश्री या मातुश्री। तो फिफ्टी का होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, माँ का तत्सम रूप हमारा मातृ, मातृ होगा। फिफ्टी वन पे चलते हैं। इनमें से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? अब विशेषण पूछा, कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? भयभीत, निर्भीक, वीरू या भवा। तो इनमें से हमारा विशेषण नहीं है। तो यहाँ पे हमारा भवा शब्द हमारा विशेषण नहीं है, जबकि निर्भीक, भीरु और भयभीत शब्द हमारे ये तीनों क्या हैं? विशेषण हैं। फिफ्टी टू पे चलते निम्नलिखित में कौन सा शब्द विशेषण है? सुंदरता, कवि, विद्वान या भलाई। तो तो यहाँ पे कौन सा शब्द है? तो सुंदरता शब्द हमारा यहाँ पे विशेषण शब्द है, जबकि कवि का विद्वान, जबकि कवि और विद्वान हमारे क्या है? संज्ञा है। भलाई संज्ञा, भलाई शब्द संज्ञा का विशेष है और भलाई का, भलाई का विशेषण भला होगा। भलाई का क्या होगा? विशेषण भला। फिफ्टी थ्री पे वह कृशकाय व्यक्ति दौड़ने लगा। इस वाक्य में विशेष है व्यक्ति, कृशकाय, वह या दौड़ने लगा। तो फिफ्टी थ्री का होगा वह कृशकाय व्यक्ति दौड़ने लगा। इस इस विशेष शब्द व्यक्ति इसमें विशेष शब्द हमारा क्या है? व्यक्ति है। ऑप्शन नंबर सी हमारा, वो ऑप्शन नंबर ए हमारा यहाँ पे सही है। इसमें क्या है? व्यक्ति तो है हमारा विशेष, जिस चीज़ की हम विशेषता बताते हैं वह हमारा विशेषण होता है। तो व्यक्ति हमारा यहाँ पे क्या है? विशेष्य है। जिस विकारी शब्द से संज्ञा की व्याप्ति मर्यादित होती है उसे कहते हैं। तो विशेष विशेषण, विशेष विशेषण है विशिष्ट। तो 54 का हमारा जिस विकारी शब्द से संज्ञा की व्याप्ति, संज्ञा की व्याप्ति मर्यादित होती है उसे हम क्या कहते हैं? विशेषण। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ पे करेक्ट है। 54 हो गया। 55 पे चलते हैं। निम्नलिखित शब्दों में विशेषण शब्द है पांचवा, प्रपंच, सरपंच या पहुँच। तो विशेषण शब्द हमारा यहाँ पे क्या होगा? यहाँ पे हमारा पांचवा हमारा विशेषण, और पांचवा हमारा कैसा विशेषण है? तो ये हमारा संख्यावाचक विशेषण है। जिस विशेषण से संज्ञा या सर्वनाम की संख्या का बोध हो उसे हम संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। तो ये हमारा कैसा है? संख्यावाचक विशेषण है। 56 पे चलते हैं। निम्नलिखित में क्रिया विशेषण है अंधेरा, धीरे धीरे, चाल चलन या सुंदर। तो यहाँ <clears throat> तो यहाँ पे पूछा क्रिया विशेषण कौन सा है? तो 56 का होगा हमारा धीरे धीरे क्रिया विशेषण। वो धीरे धीरे क्या कर रहा है? धीरे धीरे चल रहा है, मतलब क्रिया कर रहा है। तो यहाँ पे धीरे धीरे हमारा क्रिया विशेषण होगा। दोनों शब्द किस प्रकार का संख्यात्मक विशेषण है? समुदाय बोधक, पुनरुक्ति बोधक, आवृत्ति बोधक या कम क्रम बोधक। तो दोनों शब्द हमारा होगा समुदाय बोधक, क्योंकि इस क्योंकि इससे एक समुदाय का स्पष्टीकरण होता है। तो दोनों निश्चित संख्यावाचक में क्या क्या आएगा? गणनावाचक, क्रमवाचक, आवृत्तिवाचक और समुदायवाचक। तो यहाँ पे दोनों शब्द हमारा समुदाय बोधक विशेषण है। 58 पे चलते प्रतिदिन किस प्रकार का क्रिया विशेषण है? रीतिवाचक, परिमाणवाचक, स्थानवाचक या कालवाचक। तो प्रतिदिन हमारा कालवाचक प्रकार का क्रिया विशेषण, ऑप्शन डी हमारा यहाँ पे करेक्ट है। 59 पे इनमें से किस वाक्य में गलत विशेषण प्रयुक्त हुआ है? कविता परिश्रमी युवती है, प्रबुद्धवानों ने हमारी अपेक्षा हमारी अपेक्षा हो से हमारी अपेक्षा हो, यह सरकारी महिलाओं का अस्पताल है, वह अच्छा आदमी था लेकिन काम नहीं आ, काम ना आया। तो 59 का होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ पे गलत है। 59 का सी हमारा यहाँ पे गलत है। यह सरकारी महिलाओं का अस्पताल है, इसमें शब्द क्रम में दोष है क्योंकि सही वाक्य यही होगा कि यह महिलाओं का सरकारी अस्पताल है, यह महिलाओं का सरकारी अस्पताल है।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन और ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है। गुणवाचक विशेषण के कितने भेद हैं? चार, पाँच, छः या सात? तो गुणवाचक विशेषण के हमारे छह भेद हैं। जिस शब्द से संज्ञा का गुण, दशा, स्वभाव आदि लक्षित हो उसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे काल, रंग, दशा, स्थान, आकार और गुण। तो ये रहा हमारे सिक्सटी क्वेश्चन। तो आप सभी लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने कितने क्वेश्चन हमारे अटेम्प्ट किए। और आप हमारे चैनल Hub Study Point को शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you.